Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं पर्यटन स्थल, लास्ट चैप्टर है आपका राजस्थान का इतिहास और संस्कृति में टेंथ क्लास का। तो हम लोग 60 क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट कर चुके थे लास्ट वीडियो में, आप लोगों ने लर्न भी कर लिए होंगे। आज हम करेंगे क्वेश्चन 61 से, जिसमें आज हम दो जिलों को देखेंगे, बाड़मेर और भरतपुर। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, किराड़ू मंदिर कहाँ स्थित है? किराड़ू मंदिर कहाँ स्थित है? बाड़मेर में शहर से 35 किलोमीटर दूर किराड़ू मंदिर स्थित है। कहाँ स्थित है किराड़ू का मंदिर? बाड़मेर में। नेक्स्ट देखिए 62 क्वेश्चन है, किराड़ू मंदिर में कौन सी वास्तुशैली देखने को मिलती है? तो यहाँ पर सोलंकी वास्तुशैली देखने को मिलती है। किराड़ू मंदिर किस देवता से संबंधित है? किराड़ू मंदिर जो है वह किस देवता से संबंधित है? तो यह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट है, किराड़ू मंदिर में कितने मंदिर हैं? तो किराड़ू मंदिर भगवान शिव से संबंधित है और यहाँ पर मंदिर जो है वो पाँच हैं और जिसमें मुख्य जो है वह है सोमेश्वर का मंदिर है, ठीक है, जो भगवान शिव का है। श्री नाकोड़ा जी का मंदिर किस धर्म से संबंधित है? श्री नाकोड़ा जी का मंदिर जो है वह किस धर्म से संबंधित है? तो यह जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 66, श्री नाकोड़ा जी के जैन मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? श्री नाकोड़ा जी के जैन मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? तो वह पार्श्वनाथ का मंदिर है। क्वेश्चन 67, भुआ सा का मंदिर नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? तो रानी भटियानी मंदिर, उसको भुआ सा का मंदिर भी कहते हैं। रानी भटियानी किन क्षेत्र में, किस क्षेत्र में मुख्यतः पूजनीय है? कहाँ पर पूजी जाती हैं रानी भटियानी? तो यह पश्चिमी राजस्थान, सिंध और पाकिस्तान, यहाँ पर पूजनीय है। रानी भटियानी का मंदिर कहाँ है? तो मंदिर जो है वह बाड़मेर के जसोल गाँव में है। रानी भटियानी का मंदिर बाड़मेर के जसोल गाँव में है। रानी भटियानी का मंदिर किस जाति का मुख्य श्रद्धेय है? कौन सी जाति जो है इन्हें मानती है? तो डोली जाति जो है वह रानी भटियानी के मंदिर में जाकर पूजा करती है। रानी भटियानी कहाँ की राजकुमारी थी? तो बाड़मेर में पूजा होती है और यह जैसलमेर के जोगीदास गाँव की राजकुमारी थी रानी भटियानी।
नेक्स्ट देखिए 72 क्वेश्चन, रानी भटियानी का विवाह किससे हुआ था? तो रानी भटियानी का विवाह जो है वह बाड़मेर के राठौड़ राजा से हुआ था। तो देखिए ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि आपको पता है कि मीरा के पति का क्या नाम था। ये क्वेश्चन आपके लास्ट ईयर जो है वो पूछा गया था। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, रानी भटियानी की मृत्यु कैसे हुई? तो इनकी मृत्यु बड़ी रानी द्वारा रानी भटियानी और उनके पुत्र लाल सिंह को जहर देने के कारण हुई। तो रानी भटियानी की मृत्यु कैसे हुई? बड़ी रानी के जहर देने के कारण। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 74, केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भरतपुर में स्थित है। तो हमने अभी बाड़मेर से संबंधित प्रश्न किए, अब हम करेंगे भरतपुर जिला। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को संरक्षित पक्षी अभयारण्य कब घोषित किया गया? तो याद रखिए 1971 ईस्वी में केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को अभयारण्य का दर्जा दिया गया। कब दिया गया? 1971 ईस्वी में। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर कब घोषित किया गया? ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है 1985 ईस्वी में। तो अब तक इस चैप्टर में दो क्वेश्चन जो हैं वो हमने अभी तक पढ़ लिए हैं जो कि आपके एग्जाम में आए हुए हैं। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर 1985 में घोषित किया गया। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान को सर्वप्रथम कब और किस रूप में स्थापित किया गया था? तो इसे सर्वप्रथम छोटे तालाब स्वरूप में घना पक्षी विहार के तौर पर 18वीं शताब्दी में स्थापित किया गया था। तो पहले ये घना पक्षी विहार था, ठीक है। तो अब वर्तमान में ये क्या है? घना राष्ट्रीय उद्यान है। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान में कौन-कौन से पक्षी सामान्यतः देखने को मिलते हैं? तो यहाँ भारतीय सारस क्रेन, जल मुर्गी, चीनी मुर्गी, heron, painted stork, cormorant, knob duck, white spoonbill, sand piper, ये पक्षी जो हैं वह केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान में देखने को मिलते हैं। किस ब्रिटिश सैन्य अधिकारी ने लोहागढ़ पर सबसे पहले कब्जा किया था? तो आर्थर वेल्सले ने सबसे पहले लोहागढ़ पर कब्जा किया था, ठीक है। तो लोहागढ़ जो किला है वह कहाँ है? भरतपुर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 80, लोहागढ़ किला के दरवाजे किससे निर्मित हैं? लोहागढ़ किला के दरवाजे किससे निर्मित हैं? तो यह अष्टधातु और लकड़ी से निर्मित है। किससे निर्मित है? अष्टधातु और लकड़ी से। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन 81, लोहागढ़ को चारों ओर से किस प्रकार सुरक्षित किया जाता था? लोहागढ़ को चारों ओर से किस प्रकार सुरक्षित किया जाता था? तो इस किले के चारों ओर क्या करते थे? इस किले के चारों ओर खाई है और उसमें पानी भरकर इस किले को सुरक्षित कर दिया जाता था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 82, लोहागढ़ किले के अंदर निर्मित स्मारक हैं। तो कौन-कौन से स्मारक जो हैं वह भरतपुर के लोहागढ़ किले में है? कोठी खास, महल खास, मोती महल और किशोरी महल। नेक्स्ट है क्वेश्चन 83, भरतपुर के राजा सूरजमल ने लोहागढ़ किले में मुगल व अंग्रेजों पर विजय पर कौन से बुर्ज का निर्माण करवाया? तो जो राजा सूरजमल थे उन्होंने लोहागढ़ किले के अंदर जवाहर बुर्ज और फतेह बुर्ज, इन दोनों बुर्ज का निर्माण करवाया। किसने करवाया? राजा सूरजमल ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन 84, बंद बारेठा क्या है? बंद बारेठा क्या है? भरतपुर के शासकों का आखेट हेतु पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य। तो बंद बारेठा क्या है? भरतपुर के जो शासक थे उनका आखेट हेतु पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट है, बंद बारेठा में बांध का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? बंद बारेठा में बांध का निर्माण जो है वह किस शासक ने किया? तो यह महाराजा जसवंत सिंह ने, इसका निर्माण महाराजा जसवंत सिंह ने किया अठारह ईस्वी में। बंद बारेठा में बांध का निर्माण महाराजा जसवंत सिंह ने किया अठारह में। बंद बारेठा में बांध का निर्माण किस शासक द्वारा पूरा करवाया गया? तो जसवंत सिंह द्वारा उसका निर्माण करवाया गया और महाराजा राम सिंह द्वारा अठारह ईस्वी में पूरा करवाया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन 87, बंद बारेठा में बांध के निकट किस शासक द्वारा शाही महल का निर्माण करवाया गया? तो बंद बारेठा में बांध के निर्माण किस शासक द्वारा शाही महल का निर्माण करवाया गया? तो यह करवाया गया महाराजा किशन सिंह द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन 88, भरतपुर में स्थित गंगा मंदिर में किस प्रकार की वास्तुशैली देखने को मिलती है? तो याद रखिएगा कि इसमें राजपूत, मुगल और द्रविड़ स्थापत्य शैली जो है वह देखने को मिलती है। भरतपुर में स्थित जो गंगा मंदिर है उसमें राजपूत, मुगल और द्रविड़ स्थापत्य शैली देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 89 जो कि भरतपुर से ही है। भरतपुर में स्थित गंगा मंदिर का निर्माण कार्य कितने समय तक चला? तो इसका जो निर्माण कार्य है वह 90 वर्ष तक चला। महाराजा बलवंत सिंह द्वारा 1845 ईस्वी में यह प्रारंभ हुआ था। इसका निर्माण जो है वह 1845 ईस्वी में महाराणा बलवंत सिंह ने किया था और 90 साल तक इस मंदिर का निर्माण कार्य चलता रहा।
गंगा मंदिर में किसने गंगा मूर्ति की स्थापना की? गंगा मंदिर में किसने गंगा मूर्ति की स्थापना की? महाराजा बलवंत सिंह के जो उत्तराधिकारी थे राजा ब्रजेंद्र सिंह, इन्होंने गंगा मंदिर में गंगा मूर्ति स्थापित की। तो आज हमने बाड़मेर और भरतपुर जिला, इनसे संबंधित जो पर्यटन स्थल थे उनके बारे में हमने पढ़ा। इनको बार बार रिवाइज करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जिले के साथ। Thank you.